आज मैं फिर से आप लोग के समने लेकर आगए हूं एक प्रोड़क्ट रिव्यू जो की बहुत अच्छा मैंने अल्री यूज कर लिया है तो अगर आपके पहली में थोड़ा बता देती हूं अगर उससे आपका 10 समद सकते हो तो डेफिनेटली ये वीडियो आपके लिए होगा और अगर आप पार्लर में आपके पास अतना अमाउंट नहीं हो पाता है कि आप अपना फेशियल करे जाके तो डेफिनेटली फिर भी आपके लिए ये वाला वीडियो है चले जादा देजिनी करते मैं बता देती हूं मैं बात करें यहां पर और अगर डीटैन फेशियल किट की ये स्किन लाइटनिंग और ब्राइटनिंग तेरिपी है तो लाइटनिंग ब्राइटनिंग आई डॉन पता नियमे को इसमें ये ऐस से मतलब प्लेम करता है बड़ अगर आपको ड्राय सकिन हैं तो ये क्या वरक करते हैं मैं बता देती हूं य सकिन है उसे को इस न और हुझ 수 20 वह अगरेऩ और को विश्को जाका एक साथ कर रहा है मैंने यूस किया है ठीक है दूसरी चीज अगर आपको ड्राइ स्किन है तो डेफिनेटली आपके लिए पॉफेक्ट है तो यह कुछ इस तरह से आता है मैं दिखा देती हूं ठीक है इस तरह से है अगर आप इसको मार्केट से लेने जाओगे तो 200 रुपए काई प्रका दीक बाने मा नेहें चिस तरह से है। अपको किस तरह से लगाना है आपको किस तरह से हैन पर लाइक करते करते नहीं के लिए 새들ा कि आपको मस से तरह देना है दो यह जह जो मेंने कॉटन हो या कुछ भी आपके पास जैसे हैंटी होता है ना उसको थोड़ा सा डिप कर दे पानी में या जैसे वाइप होता है उससे आप इसको क्लीन कर सकते हैं अच्छे से जब पूरा क्लीन हो जाएगा उसके बाद हमारे पास स्टेप टू है तो यह स्टेप टू है से देख आप को मसाज देना है सर्कल मोशन में जैसे की आप देख रहे हूं मैं दे रहे हूं उस तरह से आपको मसाज देना है 2019 वद थोड़ा अगर आप चाहतरी कशन क्ली तो इसको आप से उर्टार गशिल कर एंसरा खुरा ऑर और यह निकालना है औरम आपने टीश्यु क निकाला है तो मेरे को वह ज्यादा ठीक लगता है ठीक है तो यह था हमारा सेकेंड स्टेप तो थर्ड स्टेप मैं बता देती हूँ आपको तो थर्ड स्टेप है मसाज क्रीम अक्चिल यह सब जो भी है यह सारे फेशियल कित में आते हैं जो कि हम लोग पार्लर में जाते हैं तो वो लोग भी यूज़ करते हैं तो इसलिए आप घर पे यह सब चीज़े यूज़ कर सकते हो खुद से तो मसाज क्रीम आता है आपको मसाज क्रीम पहले लेले मसाज क्रीम उसको आप लेलें और अच्छ़ा से मसाज करना कीको लें कि उतना अच्छा है आप साथ साथ मैं मसाज भी दें थोड़ा सा पानी है वो भी ले के फिर और मसाज दें इस से मुझे क्या लगा एक्चली जो जो स्किन में आपके डस्ट है धूल है और जो भी है वो तना निकल जाता है मेरे को एक्चली मुझे इस चीज से ने यह फील कर You make it all so far 4 hop 15 मिनन्ट के लिए आपको एसको छोड़ देना है तो दस से पंदह मिनट के बाद है की निपास आते है तो पैक में आपको कुछ नहीं बने हैos वैसे लगाना है वैस को लगाना है तो और उसके बास जब यह ऐसा कुछ नहीं है कि आपको 15-20 मिन इसको रखना जब यह ड्राय हो जाए नाचुरल जो ड्राय हो जाए आपको धूप में नहीं बैठना है आपको पंक्ठे के सामने भी नहीं बैठना है खुद से ड्राय होने नेचुरल रहे हो जाएगा उसके बाद आप उसको निकाल सकते है इस तरह से है तो मैंने जैसे आप देख रहे हो मैं साथ साथ में आपको दिखाती भी जा रही हो और इसको आपको फ्रेश वाटर से साफ करना है बहुत अच्छे से यह था हमारे पास फोर स्टेप लास्ट ए नहीं देखो मैंने यहां पे बहुत जादा ले लिया था यह भी तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको इतना जादा सीरम लेना पड़ेगा क्योंकि मैं फर्स्टेम यूज कर दी हूं तो मिरको उतना आइडिया भी नहीं था बहुत सारी चीज़ा जो मैंने जादा आई मतलब लगा था इसको आपको लगाना है और इसको ना आपको मसाज देना है जब तक यह अब्जॉब नहीं हो जाता आपके स्किन के अंदर बहुत अच्छे से मलब एक पेशिंस रखना है और इसको आपको मसाज देते जाना है देते जाना है और यह काफी ना अच्छा है म मैंने मतलब यूज करने के बाद में आप देख सकते हैं मैं आपको दिखा रही हूँ यहां पे तो मेरा फेस काफी क्लीन हो गया था अच्छली जो डस्ट है वो चीजे ना मेरे को काफी मलब नहीं लग रही थी काफी क्लीन नगराता फेस और सीरम तो मैं सच बताऊं तो इसका जो बैस्ट पार्ट है वो सीरम ही है और मसाज क्रीम है यह दो चीजे मेरे को बहुत अच्छी लगी इसमें और डेफिनेटली मैं और भी इसको लगाऊंगी नेक्स क्योंकि मैं बहुत अच्छा लगा तो मैंने यह स्मिटन से लिया है मैं वीडियो आपको मलब प्रवाइड कर दूँगी तो आप वहां जाके देखे मैंने किस तरह से लिया है तो स्मिटन अगर किसी को नहीं भी पता है तो आप जाके दे तो लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें और मैंने पूरे वीडियो में कहीं बोली नहीं हूँ सब्सक्राइब कर लेना और प्लीज डू सब्सक्राइब टू मैं चैनल अगर आपको हेल्फ फुल लगता है तो तो चले मैं मिलती हूँ आपको नेक्स वीडियो में तब ते के लिए, बाई बाई